दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगी कि Z-plant का हमारे वास्तु शास्त्र में क्या महत्व है और इसे किस दशा में लगाना चाहिए और साथ ही इसका वास्तु शास्त्र में क्या महत्व है पास्तु शास्त्र में Z-plant का बहुत अधिक मैत्व है Z-plant को आप घर में कहीं भी लगा सकते हैं इसका कोई विशेश दिशा निर्देश नहीं होता है कि इसे कौन सी दिशा में लगाया जाए इसे किसी भी दिशा में लगा सकते हैं इसका हर दिशामे लगानी पर बहुत ही अच्छा प्रभाफ आता है पास्तु शास्त्र में जैट प्लांट का बहुत अधिक विशेश मैत्र है जैट प्लांट को धन से सम्मंधित समस्याओं का निवारण करने वाला भी माना गया है जैट प्लांट घर की नकारात्मक उर्जा को बाहर कर घर में सकारात्मक उर्जा का वास करता है जैट प्लांट सुखना नहीं चाहिए अगर आप चाते हैं कि जैट प्लांट हरा बरा रहे और दिन बादिन ग्रोथ करे तो इसे हमेशा सूरी की रोशने में रखना चाहिए और इसे 8-10 घंटे की धूप देना चाहिए और साथ ही इसमें बहुत कम पानी देना चाहिए अगर आपके घर में नकारात्मक उरजा है तो जैट प्लांट खुद बाखुद सूख जाएगा जैट प्लांट को लगाते वक्त इसके पॉट में एक सिक्का जरूर रख देन जमीन के अंधर इससे जैट प्लांट घर में धन भड़ोतरी का कार अच्छे से करेगा जैट प्लांट को हमेशा प्रवेश द्वार के पास लगाना चाहिए इससे जेट प्लांट बहुत बेनिफिट देता है जेट प्लांट को मनी ट्री भी कहा जाता है इससे घर में धन धानने दिन बदिन बढ़ता जाता है